नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज अपने इस एपिसोड में हम जिस विषय की चर्चा करने वाले हैं वो बड़ा ही महत्वपूर्ण है और ख़ास तौर पे जिस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे वो है देश के जो वित्त मंत्री हैं, इन्होंने नई दिल्ली स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ और वित्त मंत्रालय की साझेदारी में आयोजित कौटिल्य इकोनॉमिक जो कॉन्क्लेव है उसको संबोधित करते हुए देश के फिनांस मिनिस्टर ने अपनी बात रखी। और इस दौरान बात करें तो विदेश मंत्री ने कई सारे विषयों पर अपनी कह सकते हैं कि जो बात है वो रखी। खास तौर पे संयुक्त राष्ट्र पर विशेष जोर देते हुए विदेश मंत्री ने ये कहा कि क्या अब समाप्त हो जाएगा यूएन, यानी उस पर प्रश्न चिन्ह उठाया है देश के विदेश मंत्री ने। ये भी कहा है कि अब ये भी हो सकता है कि कुछ नए संगठन बन जाए जो यूएन की प्रासंगिकता को कम कर दे। और इसी कारण से ये जो मुद्दा है ये लगातार विश्व में चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि इस समय अगर भारत के शीर्ष जो नेतृत्व है उसके द्वारा अगर कोई बात कही जाती है तो पूरी दुनिया उसे सुनती है, सोचती है और उस पर विचार करती है। और इसी कारण से एक बार फिर से यूएन पर चूंकि भारत के विदेश मंत्री ने प्रश्न चिन्ह लगाया है कि इस समय जो यूएन है वो अपने जो उसके कार्य हैं, जो ड्यूटीज हैं, उन्हें अच्छे से नहीं निभा पा रहा है और इसी कारण से दुनिया के कई सारे जो संगठन हैं वो उसका स्थान लेने के लिए तैयार हैं। इसी कारण से ये मुद्दा चर्चा का विषय बना हुआ है। इसके साथ विदेश मंत्री ने बदलते परिदृश्यों में भारत की जो भूमिका है, जो चुनौती है, उस पर भी खास तौर पे जोर दिया। इसके अलावा कई सारे मुद्दों पर देश के विदेश मंत्री ने अपनी राय रखी। तो ये सारे बिंदु होंगे जिन पर हम संक्षिप्त रूप से बात करेंगे और देखेंगे कि आखिर विदेश मंत्री ने क्या कहा है। ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकता है, क्योंकि ऐसे जो विषय पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो बड़े ही सारगर्भित होते हैं। तो थोड़ा सा हम इसमें डिटेल से भी समझेंगे कि आखिर ये पूरा मामला है क्या और क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए चर्चा में आगे बढ़ते हैं। चर्चा में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक सूचना है। सूचना क्या है तो SANSKRITI IAS आप सभी के लिए UPSC और स्टेट पीसीएस के जो भी कोर्स संचालित कर रही है उस पर एक बड़ा डिस्काउंट प्रदान कर रही है। ये जो डिस्काउंट है ये अप टू 75% है, यानी 75% तक का छूट आपको प्रदान किया जा रहा। ये जो छूट है ये सभी ऑनलाइन जो कोर्स हैं जो लाइव कोर्स हैं, पेन ड्राइव कोर्स हैं, जो डीएलपी कोर्स हैं, उन पर आपको प्राप्त हो सकता है। लेकिन इस पर एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि ये जो ऑफर है इसकी जो वैलिडिटी है वो 5 से लेकर 10 अक्टूबर 2024 तक है। यानी इस समय सीमा में यदि इन कोर्स में आप नामांकन करवाते हैं तो आप इस छूट का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप इच्छुक हैं तो नीचे दिए गए नंबर nine five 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 one two four one two four पर संपर्क कर सकते हैं। दूसरा तरीका भी है, sanskriti IAS का जो वेबसाइट है sanskriti ias dot com, इस पर आप विजिट करके संबंधित जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब थोड़ा सा न्यूज़ की बात करें, जिसके कारण से एक बार ये कहा जा रहा है कि क्या अब समाप्त हो जाएगा यूएन का अस्तित्व और बनेगा अब नया कोई संगठन, क्योंकि ऐसी बात रख चुके हैं भारत के विदेश मंत्री s Jaishankar. तो न्यूज़ की चर्चा करते हैं। देखिए, UN like old company, S Jaishankar का क्या कहना है कि जो संयुक्त राष्ट्र है ये एक तरह से पुरानी कंपनी के समान है, not entirely keeping up with market S Jaishankar. जो बदलती परिस्थितियों, जो बाजार है उसके अनुरूप ये कार्य नहीं कर रहा, इसी कारण से इस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करें देश के विदेश मंत्री। तो देखेंगे आखिर ये पूरा मामला है क्या, क्यों चर्चा में है। तो पहले ही हमने बताया कि नई दिल्ली में ही स्थित जो इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ और वित्त मंत्रालय के द्वारा जो इनके साझेदारी वाली जो kautilya economic conclave है, वहाँ पर बात करते हुए अपनी बात प्रखरता के साथ देश के विदेश मंत्री ने रखी है। और इसी दौरान खास तौर पे इन्होंने फोकस किया है संयुक्त राष्ट्र के ऊपर और कहा है कि इस पर अब प्रश्न चिन्ह खड़े होने लगे हैं, क्योंकि ये अब एक पुरानी कंपनी बन के रह चुकी है जो बाजार के साथ पूरी तरह से तालमेल नहीं रख रही है। तो समझेंगे कि आखिर इस स्टेटमेंट के क्या मायने हैं। यही नहीं, s Jaishankar ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र एक पुरानी कंपनी की तरह है जो पूरी तरह से बाजार के साथ तालमेल नहीं रख पाती है और प्रमुख मुद्दों पर कदम नहीं उठाती, यानी विश्व के अलग-अलग क्षेत्रों में जो मुद्दे हैं उन पर अपनी बात या कोई उस पर रुख नहीं कर पाती है। ये कह सकते हैं कि बात रखी है देश के विदेश मंत्री ने। थोड़ा सा मामले को जानने समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये मामला है क्या। तो देश के विदेश मंत्री जो s Jaishankar हैं, इन्होंने भारत और विश्व जो संवाददाता कह सकते हैं सत्र है, इस पर बात करते हुए जो भारत है, भारत से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं, भारत के सामने जो चुनौतियां हैं और विश्व स्तर पे जो भारत की भूमिका है, इस पर खास तौर पे बात की। यही नहीं, विदेश मंत्री ने बदलती जो वैश्विक गतिशीलता है इसके संदर्भ में भारत की जो अपनी भूमिका है, जो चुनौतियां हैं, उस पर भी फोकस करते हुए अपनी बात रखी। और इसके तहत अगर देखें तो विदेश मंत्री ने कई सारे मामलों पर प्रखरता से अपनी बात रखी। एक एक पर हम संक्षिप्त रूप से देखते हैं कि आखिर विदेश मंत्री ने क्या कहा है। तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र पर अगर हम बात करें तो जयशंकर ने ये कहा कि बदलते जो वैश्विक परिदृश्य है, दुनिया में जो परिस्थितियां हैं वो लगातार बदल रही हैं, लेकिन इस परिस्थितियों में संयुक्त राष्ट्र की जो भूमिका है वो बदल नहीं रही है, क्योंकि वो एक पुरानी कंपनी की तरह है जो पुराने तौर तरीके पर ही चल रहा है, लेकिन वर्तमान के जो परिदृश्य हैं उसके अनुसार ये अपने दायित्वों का निर्वहन नहीं कर पा रहा है। जयशंकर ने ये भी कहा कि संयुक्त राष्ट्र एक तरह से पुरानी कंपनी है, जब यह समय से पीछे होती है तो दुनिया में अलग-अलग जो लोग हैं अपनी चीज़ें करना शुरू कर देते हैं। कहने का मतलब क्या है कि अगर किसी मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र अपनी बात नहीं रखेगी, कोई कार्रवाई नहीं करेगी, तो संबंधित जो भी घटक होंगे वो अपने अनुसार आगे बढ़ेंगे, कार्रवाई करेंगे और फिर क्या होगा कि जो विश्व परिदृश्य है उसमें कुछ गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस वर्ष के प्रारंभ में ही देश के विदेश मंत्री ने कहा था कि जो संयुक्त राष्ट्र है, ये जो सुरक्षा परिषद है और इसके जो पांच कह सकते हैं घटक हैं वो अदूरदर्शी हैं और उनके द्वारा जो भी डिसीजन लिया जा रहा है वो भी अदूरदर्शी है, क्योंकि इनका जो दृष्टिकोण है ये वैश्विक निकाय के लंबे समय से लंबित जो सुधार है उसकी दिशा में आगे बढ़ने में बाधक बन रहे हैं। क्योंकि वैश्विक स्तर पे जो भी मुद्दे हैं उन पर अगर बात रखने की बारी आती है तो कोई ना कोई जो एक देश है वो अपने वीटो का इस्तेमाल करता है और फिर वो जो मामला है वहीं पर रुक जाता है, उस पर कोई अस्थायी निर्णय नहीं लिया जा पाता, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो पाती है और इस कारण से इस पर विचार करने की बात कर रहे हैं देश के विदेश मंत्री। पांच जो अस्थायी सदस्य हैं जिसमें रूस, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और अमेरिका शामिल है, ये देश किसी भी महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर कोई ना कोई देश क्या करता है, वीटो लगा देता है, जिससे क्या होता है कि जो बाकी देश अपनी राय रखते हैं उसमें सुधार की बात करते हैं, कोई एक निर्णय लेने पर सहमत होते हैं, वो पूरा मामला वहीं रुक जाता है। इसके अलावा आज आपके पास एक संयुक्त राष्ट्र तो है, ये कहना है देश के विदेश मंत्री का कि आपके पास एक संयुक्त राष्ट्र जैसा कोई बड़ा संगठन है, हालांकि इसकी जो कार्य प्रणाली है ये पर्याप्त नहीं है। संगठन तो बहुत अच्छा है, जिस उद्देश्य से बनाया गया था कि दुनिया में जो विभिन्न परिस्थितियां हैं उसमें ये अपनी राय रखेगा, अपने ड्यूटीज़ का पालन करेगा, उसमें कोई खास अगर कमी होगी उसे सुधारेगा, लेकिन ये है, अस्तित्व तो है, लेकिन ये अपने दायित्वों का निर्वहन नहीं कर पा रहा है, जिसके पीछे जो कारण विदेश मंत्री ने बताया है कि वो जो कारण है वो है इन देशों की अदूरदर्शिता, ये प्रमुख कारण इन्होंने बनाया है। इसमें यह भी कहा कि यूएन जब प्रमुख मुद्दों पर कदम नहीं उठाता है तो देश इसे करने के अपने तरीके खोज लेते हैं। उदाहरण भी इन्होंने दिया, जैसे पिछले पाँच से लेकर दस वर्षों की बात करें, खासतौर पे बड़ा उदाहरण इन्होंने दिया कोविड काल की बात इन्होंने कही कि जिस पर यूएन के द्वारा कोई बड़ा कदम नहीं उठाया गया, क्योंकि दुनिया भर में देखें तो ये एक बड़ा संकट था, एक बड़ी महामारी थी, लेकिन यूएन जैसे बड़े संगठन के द्वारा कुछ खास बड़े स्तर का कदम नहीं उठाया गया, लेकिन बाकी जो दुनिया थी, जो देश थे, वो अपने क्षेत्र में बड़े स्तर पे अलग अलग डिसीजन लिए। और इसको उदाहरण बनाते हुए विदेश मंत्री ने ये कहा कि अगर इस तरह से कुछ नहीं होता है तो संबंधित जो क्षेत्र हैं, जो शक्तियां हैं, वो अपना कार्य खुद करने लगती हैं। और यहीं पर प्रश्न चिन्ह उठता है यूएन के ऊपर कि अगर आप कुछ नहीं कर पा रहे तो आपके स्थान पे दूसरा एक विकल्प हम खड़ा करते हैं। जयशंकर ने कहा कि आज विश्व में दो संघर्ष चल रहे हैं और दो बहुत गंभीर संघर्ष हैं, उन पर संयुक्त राष्ट्र कुछ नहीं कर रहा है, कहाँ है, अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं करा रहा है, कोई खास एक डिसीजन नहीं ले पा रहा है, वो केवल एक मूक दर्शक बना हुआ है। जैसा कि कोविड के दौरान भी ऐसा देखने को मिला था। बड़े मुद्दों की बात जब भी आती है तो जो यूएन है वो चुप हो जाता है, उसके पास कुछ करने के लिए होता ही नहीं है, क्योंकि उसके जो सदस्य देश हैं वो कोई ना कोई उसके बीच अड़चन डाल देता है। लेकिन अब इन्होंने एक बात इसमें जोड़ी है कि अगर कुछ नहीं होता है तो दुनिया में कई सारे ऐसे संगठन हैं जो इसका स्थान लेने के लिए अब लगातार तेजी से काम कर रहे हैं। इन्होंने बहुत सारे उदाहरण भी दिए हैं, जैसे भारत मध्य पूर्व जो यूरोप आर्थिक गलियारा है, वैश्विक साझा हितों की देखभाल के लिए जो हिंद प्रशांत क्षेत्र में जो क्वाड है, अंतर्राष्ट्रीय सौर जो गठबंधन है, इसके अलावा बहुत सारे कह सकते हैं कि इस तरह के नए संगठन हैं जो अब यूएन का जगह ले रहे हैं। और इसी कारण से कहा जा रहा है कि अब जो यूएन है वो प्रासंगिक नहीं रह गया है और हो सकता है कि उसकी जगह अब धीरे धीरे कोई नया संगठन ले ले। संयुक्त राष्ट्र जारी रहेगा, लेकिन तेजी से गैर जो संयुक्त राष्ट्र क्षेत्र है वो सक्रिय हो रहे हैं और मुझे लगता है कि इसका असर संयुक्त राष्ट्र पर पड़ रहा है, क्योंकि अब धीरे धीरे जो यूएन है वो प्रासंगिक नहीं रह गया है और दुनिया में जो बहुत सारे संगठन हैं वो उसकी जगह ले रहे हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो विदेश मंत्री ने अमेरिका पर भी अपनी बात रखी। खास तौर पे उनसे जब वहाँ के चुनाव के बारे में पूछा गया तो वो अपनी राय रखे। अमेरिका ने वास्तव में भू राजनीतिक और आर्थिक दृष्टिकोण में बदलाव किया है और नवंबर में माह में जो भी वहाँ पर चुनाव होंगे उसके जो नतीजे होंगे वो आने वाले दिनों में पता चल जाएंगे, लेकिन इसके जो रुझान है वो तेजी तेजी से बढ़ रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि यह वह अमेरिका है जिसने वास्तव में जो जियोपॉलिटिक्स है, यहाँ पर जो इकोनॉमिक कह सकते हैं जो पर्सपेक्टिव है उसमें बदलाव किया है और इस निष्कर्ष पर पहुंचा है कि कई वर्ष पहले उसने जो व्यवस्था तैयार की थी, अब वो उसके लिए उतना लाभकारी नहीं है। विदेश मंत्री का यही कहना है कि जो अमेरिका है, जो विश्व में विभिन्न जो समीकरण थे उसके, जो जियोपॉलिटिक्स को ध्यान में रखते हुए उसने ताना बाना बुना था, वो अब उतना प्रासंगिक नहीं है। चाहे हम बात कर ले भू राजनीति की, दुनिया में जो अलग-अलग संबंध बन रहे हैं वो अब पहले जैसे नहीं रहे, उसमें बहुत सारे बदलाव देखने को मिले हैं। दूसरी बात, विदेश मंत्री ने आर्थिक दृष्टिकोण पर भी ध्यान दिया, कहा कि अब अमेरिका के जो दृष्टिकोण हैं वो पहले की अपेक्षा बदल चुके हैं। तो इस तरह से अमेरिका पर विदेश मंत्री ने राय रखी। इसके अलावा अगर भारत पे बात करें तो विदेश मंत्री ने कहा कि वैश्विक बदलावों के बीच भारत की जो भूमिका है इस पर खास तौर पे बात की जा सकती है, ऐसा विदेश मंत्री ने कहा। यही नहीं, इन्होंने इस पर प्रकाश भी डाला है। अगर एससीओ की बात करें तो एससीओ में पाकिस्तान के साथ जो द्विपक्षीय वार्ता है उससे विदेश मंत्री ने परहेज किया। इस पर जयशंकर ने कहा कि इसलिए हम एक उतार चढ़ाव वाले कह सकते हैं कि एक टाइड की तरह है जो साथ-साथ एक विरोधाभासी ज्वार भी बने हुए हैं, साथ ही एक अवरोध भी है। उन्होंने श्रीलंका जैसे अपने पड़ोसियों सहित अन्य जो देश हैं उनसे मदद के लिए भारत के द्वारा उठाए गए जो विभिन्न पहल हैं उनका भी उल्लेख किया है। शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए अपनी आगामी पाकिस्तान यात्रा के बारे में पूछे जाने पर विदेश मंत्री ने कहा कि पाकिस्तानी समकक्ष के साथ किसी भी द्विपक्षीय वार्ता होने की संभावना नहीं है। जयशंकर ने यह भी कहा कि मैं वहां एक निश्चित काम के लिए जा रहा हूं और एक निश्चित जिम्मेदारी के लिए जा रहा हूं और मैं अपनी जिम्मेदारियों को गंभीरता से लेता हूं, इसीलिए मैं एससीओ बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए वहां जा रहा हूं और यही मैं करूंगा भी। शनिवार को एक कार्यक्रम में विदेश मंत्री ने कहा कि वो इस्लामाबाद में एक बहुपक्षीय कार्यक्रम के लिए जा रहे हैं, न कि भारत पाकिस्तान जो रिलेशन है उस पर बात करने के लिए। तो इस पर विदेश मंत्री ने अपनी ये राय रखी। इसके अलावा विदेश मंत्री ने ग्लोबल साउथ के ऊपर भी अपनी राय रखी। विदेश मंत्री ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी जो एआई है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता है, उस पर भी खास तौर पे बात की। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है इसको दुनिया के लिए परमाणु बम जितना खतरनाक ही माना जाना चाहिए, क्योंकि तेजी से उभर रही ये जो प्रौद्योगिकी है ये पूरी दुनिया को अगले दशक में खास तौर पे गहराई के साथ प्रभावित करेगा। और इसी कारण से इन्होंने कहा कि एआई आने वाले समय में काफ़ी और विस्तार इसका होने वाला है, ये और आगे प्रगति करने वाला है। देशों को इसके प्रभाव से निपटने के लिए तैयार रहना चाहिए। यह वैश्विक इकोसिस्टम के लिए भी एक महत्वपूर्ण कारक बनने जा रहा है और दुनिया के लिए एआई कुछ कितना खतरनाक होगा जितने एक समय परमाणु बम हुए थे। तो ये बात रखी है देश के विदेश मंत्री ने। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर इस कौटिल्य जो कॉन्क्लेव था, इस कौटिल्य कॉन्क्लेव के दौरान देश के विदेश मंत्री ने अलग-अलग मुद्दों पर अपनी बात क्या रखी और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो था कि विदेश मंत्री ने ऐसा क्यों कहा कि अब जो यूएन है वो पहले की तरह प्रासंगिक नहीं रह गया है, इसकी प्रासंगिकता कम हो गई है और आने वाले समय में हो सकता है कि इसका स्थान कोई अन्य संगठन ले ले। तो इन सारे मुद्दों पर हमने आज बात की। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए मुद्दे के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।